गीता एक गरीब औरत थी, वो अपने जीवन में बहुत संघर्ष कर रही थी, गरीबी और कठिनायों ने उसे कभी चैन से जीने नहीं दिया, वो एक छोटी से गाव में रहती थी, यह गाव बहुत ही पिछड़ा हुआ था, जहां बुनियादी सुवधाओं का भी अभाव थ यहां के लोग ज्यादा तर खेती पर निर्भर थे, उसके हस्बंट गुजर चुके थे, उनके जाने के बाद गीता की जिंदगी और भी मुश्किल हो गई थी, वो अकसर अपने पती की तस्वीर को देख कर रोती थी, वो अपने दो बच्चों के साथ अकेली थी, बच्च वह खेतों में काम करती थी, फसल काटने से लेकर उसे बाजार में बेचने तक का सारा काम वह खुद ही करती थी, उसकी मेहनत का फ़र उसे कभी-कभी ही मिलता था, वह लोगों के घरों में भी काम करती थी, घरों की सफाई, बरतन धोना और अन्य घरेलू कामों में भी वह पिर भी वो अपने बच्चों का पेट भरने के लिए बहुत मुश्किल से गुजारा करती थी। वो हर दिन एक नई उम्मीद के साथ उठती थी। लेकिन हर शाम निराशा के साथ सोती थी। प्रार्थना एक दिन रंग लेगी। वो अपने बच्चों के लिए एक बहतर जीवन की कामना करती थी। गीता ने अपने बच्चों की पढ़ाई पर भी ध्यान दिया। वो चाहती थी कि उसके बच्चे पढ़ लिखकर एक अच्छा जीवन जी सकें। वो खुद अन पढ़ थी। लेकिन उसने अपने बच्चों को पढ़ाने का संकल्प लिया। गीता की नहिनत और संघर्ष ने उसे कभी हारने नहीं दिया। वो अपने बच्चों के साथ खुश रहने की कोशिश करती थी। उसकी मुस्कान में उसकी सारी तकलीफ ही छुपी होती थी। गीता ने सिलाई का काम भी सीखा। वो अपने गाव की अन्य महिलाओं को भी सिखाने लगी। इससे उसकी आमदनी में थोड़ी बढ़ोतरी हुई और उसे एक नई उमीद मिली। गीता ने अपने हाथों से बने सामान को बाजार में बेचना शुरू किया। उसकी महनत और कला की तारीफ होने लगी। लोग उसके बनाए सामान को खरीदने लगे। गीता की महनत और संगहर्ष को पहचान मिली। उसे गाव के सरपंछ ने सम्मानिद किया। यह उसके लिए एक बड़ी उपलब्धी थी गीता की जिंदगी में अब एक नई रोशनी थी उसने अपने संघर्ष से यह साबित कर दिया कि नहनत और लगन से कुछ भी हासिल किया जा सकता है उसकी कहानी एक प्रेरणा बन गई एक दिन गीता जंगल से जा रही थी वह लकडी जमा कर रही थी तभी उसकी नजर एक चमकदार चीज पर पड़ी वह एक पुराना मटका था मटका बहुत सुंदर था गीता ने मटका उठाया वह उसे घर ले आई गीता ने मटका साफ किया उसने सोचा कि वह इसमें पानी भर कर रखेगी अगली सुबए गीता ने मटके में पानी भरा ये उसकी रोज की दिन चर्या का हिस्सा था हर सुबए वह नदी के किनारे जाती और अपने मटके को ताजे पानी से भरती लेकिन आज कुछ अलग था उसने देखा कि मटका अंदर से चमक रहा है ये चमक साधारन नहीं थी बलकि एक रहस्य मई रोश्नी थी जो मटके के अंदर से निकल रही थी गीता ने पहले कभी ऐसा कुछ नहीं देखा था उसे लगा कि यह उसकी आँखों का धोखा होगा उसने मटके को घुमा घुमा कर देखा लेकिन चमक गायब नहीं हुई गीता को समझ नहीं आ रहा था कि यह क्या हो सकता है लेकिन जब उसने मटके से पानी निकाला तो वह सोने में बदल गया गीता हैरान रह गई उसने सोचा कि शायद यह कोई सपना है लेकिन सोने के सिक्के उसकी हथेलियों में थे उसे अपनी आखों पर यकीन नहीं हो रहा था उसने अपनी आखें मली और फिर से देखा सोने के सिक्के अब भी वहीं थे गीता को समझ नहीं आ रहा था कि यह कैसे संभव है उसने फिर से पानी निकाला इस बार उसने ध्यान से देखा कि क्या हो रहा है जैसे ही पानी मटके से बाहर आया वह सोने में बदल गया ये कोई जादू जैसा लग रहा था ये फिर सोने में बदल गया गीता ने कई बार ये प्रक्रिया दोहराई और हर बार वही हुआ अब उसे यकीन हो गया था कि यह मटका साधारन नहीं है गीता समझ गई कि यह कोई साधारन मटका नहीं है यह मटका किसी जादू से कम नहीं था उसने सूचा कि इस मटके का उपयोग कैसे किया जाए यह एक जादूई मटका था गीता ने तहे किया कि वह इस मटके का उपयोग अपने गाव की भलाई के लिए करेगी उसने सोचा कि इस जादूई मटके से वह अपने गाव के लोगों की मदद कर सकती है गीता ने मटके को संभाल कर रखा और अपने परिवार को इसके बारे में बताया अब गीता के पास एक ऐसा रहस्य था जो उसके जीवन को बदल सकता था गीता बहुत खुश हुई उसने अपने बच्चों के लिए नए कपड़े और खिलोने खरीदे उसने उन्हें खूप सारा खाना खिलाया उसने अपने घर की मरम्मत करवाई गीता ने अपने गाव बालों की भी मदद की उसने गरीबों को पैसे दिये उसने बीमारों का इलाज करवाया गीता अब एक खुशहाल जीवन जी रही थी जादूई मटके ने गीता को अमीर बना दिया था लेकिन इसने उसे लालची नहीं बनाया गीता अब भी दयालू और मददगार थी वह जानती थी कि ये मटका भगवान जी का दिया हुआ एक तोहफा है वह इसका इस्तिमाल लोगों की मदद करने के लिए करना चाहती थी गाव के कुछ लोग गीता से जलने लगे वह उसके पास आते और उससे पैसे मांगते वह गीता के जादूई मटके को चुराने की कोशिश भी करते लेकिन गीता ने हमेशा अपने मटके की रक्षा की एक दिन एक बूरी औरत गीता के पास आई उसने गीता से कहा बेटी ये मटका तुम्हें हमेशा के लिए खुश नहीं रख सकता सच्ची खुशी दूसरों की सेवा करने में है गीता ने बूढी औरत की बात ध्यान से सुनी वह समझ गई कि बूढी औरत सही कह रही है गीता ने फैसला किया कि वह अपने जादू मटके का इस्तिमाल लोगों की मदद करने के लिए करेगी गीता एक साधारन महिला थी लेकिन उसके पास एक असाधारन दिल था उसने देखा कि उसके गाव के लोग कई समस्याओं का सामना कर रहे थे उनके पास न तो अच्छी शिक्षा थी और नहीं स्वास्थि सेवाएं गीता ने सोचा कि अगर वह अपने मटके का सही उप्योग करे तो वह इन समस्याओं का समाधान कर सकती है उसने एक स्कूल और एक अस्पताल बनवाया स्कूल में बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की व्यवस्था की गई और अस्पताल में सभी के लिए मुफ्थ चिकित्स सेवाएं उपलब्ध कराई गई गीता ने यह सुनिश्चित किया कि हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार मिले और हर व्यक्ति को स्वास्थ सेवाएं मिले उसने अपनी मटके से पानी निकाल कर इन दोनों संस्थानों को चलाने के लिए आवश्यक संसाधन जुटाए गीता ने अपने गाव को एक खुशाल जगह बना दिया गाव के लोग अब पहले से ज्यादा खुश और स्वस्थ थे उन्हींने गीता की सराहना की और उसे अपना आदर्श माना गीता की महनत और समर्पन ने गाव में एक नई उर्जा और उत्साह भर दिया लोग अब एक दूसरे की मदद करने के लिए हमेशा तयार रहते थे यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची खुशी पैसे में नहीं बलकि दूसरों की सेवा करने में है गीता ने यह साबित कर दिया कि अगर हमारे पास दूसरों की मदद करने का जज़बा हो तो हम किसी भी संसाधन का सही उपयोग कर सकते हैं उसकी कहानी हमें प्रेरित करती है कि हम भी अपनी जीवन में दूसरों की मदद करने का प्रयास करें हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए गीता की तरह हमें भी अपने आसपास के लोगों की समस्याओं को समझना चाहिए और उन्हें हल करने का प्रयास करना चाहिए जब हम दूसरों की मदद करते हैं तो हमें भी अंदर से खुशी और संतोश मिलता है यह एक ऐसा अनुभव है जिसे शब्दों में बया नहीं किया जासकता हमें लालच नहीं करना चाहिए गीता ने कभी भी अपने मटके का उप्योग अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं किया उसने हमेशा दूसरों की भलाई के बारे में सोचा उसकी कहामें हमें सिखाती है कि हमें भी अपने जीवन में निस्वार्थ भाव से काम करना चाहिए और दूसरों की भलाई के लिए प्रयासरत रहना चाहिए